हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई यूटीव चैनल मेरा नाम धरंबी शर्मा और आज एक ऐसी वीडियो लेके आया हूँ जिसमें कि आप अर्म कर सकते हैं पार्ट टाइम अगर आपके पास भी दिनका एक गंटा या आदा गंटा टाइम होता है और आप एंटरटेन्मेंट के यह भी स्पेंट करना चाहते हो यह नौलेज लेना चाहते हो तो यह वीडियो आपके लिए है तो आपका जो मोबाइल है अभी तक आपसे चार्ज कर रहा है आप रिशार्ज करवाते हो तो अगर उससे आप पैसा कमाए तो उस लाइविल्टी को आप एसेड में कर सकते हो तो उसके लिए क्या करना है जो आज मैं वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ इसमें कैसे हमने अपॉस्팅 करनी है कैसे उसकी सेटिंग करनी है। और कैसे हमने उसमें से USD currency में जो पैसा मिलेगा, उसे कैसे बिडरॉल करना है, ये step by step मैं सारी information आपको दूंगा, अगर आप भी future में कुछ बनना चाहते हो, अपना part time work करना चाहते हो, तो इस वीडियो के साथ आप ये काम कर सकते हो, कहते हैं कि एक right direction, right person और right idea इंसान की जिं सकते हैं, ये site open हो चुके है, यहाँ पे आप अपनी knowledge share कर सकते हैं, और ग्यान हासिल कर सकते हैं, आप हिंदी में या English में, जैसे भी आपको comfort है, आप दोनों में से login कर सकते हैं, और इसमें और भी reason language है, तो यहाँ पे press करने के बाद, यहाँ पे sign up आप कर सकते हैं, Gmail या Facebook य यहाँ पे मैंने अपना नाम दे दिया है, उसके बाद email id हम fill कर देंगे, next करेंगे, उसके बाद आपको confirmation आएगी email की, तो उसके according क्या करेंगे आप, उसमें code आएगा, उसे fill कर देंगे, fill करने के बाद आपने अपना password set कर लेना है, password set करने के बाद आपने इसे login करना है, त जैसे कि मैंने technology, movies और health में select कर लिया है और digital marketing में select कर लिया है तो इसके related ही मुझे वहाँ पे post show होगी और मैं अपनी questioning कर सकता हूँ और answer दे सकता हूँ जिसके तुरू आप earning करोगे तो यहाँ पे आप जो देख सकते हैं इसका interface है आपको look like facebook की तरह ही दिखेगा बीच में post चलती रहती है जो बीच बाला column है और आप देख सकते हैं left side में इसके जो मैंने interest select किये हैं वो आपको दिख रहे हैं तो यहाँ पे right side में उपर देख सकते हैं यहाँ पे question आप कर सकते हैं अपना फूच सकते हैं public से और अपनी post यहाँ पे create कर सकते हैं यह मेरी profile है जैसे facebook में एक profile होती है उसमें हम pages add कर सकते हैं तो यह profile है इसमें monetize की options है आप इसमें language select कर सकते हैं यहाँ अभी मैंने English में किया हुआ है आप Hindi में भी कर सकते हैं Hindi में आप अपने हिसाब से कर सकते हैं Hindi, English, Marathi इसमें आप देख सकते हैं regional language है तो उसके बाद हमने इसे page को open कर लिया है आप देख सकते हैं right side में जैसे chat option होती है facebook में कुछ मिलता जुलता है उसी के तरह आपको easy रहेगा इसे use करने में तो यह सारा आप देख सकते हैं जो जो मैंने interest select की है तो इसमें क्या करना है यह profile हो चुकी है तो उसके बाद यह profile में आप अपनी photo लगा सकते हैं pick लगा सकते हैं आप यहाँ पे edit कर सकते हैं अपना नाम edit कर सकते हैं तो इसमें automatically इन्होंने दिया हुआ है कि तेरे बार आप अपना नाम edit कर सकते हैं तो यहाँ पे इसका dashboard बना हुआ है जो profile का है अलग से profile पे भी आप questioning कर सकते हैं अगर आप space नहीं मनाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप अपनी details जैसे आपने देखा होगा Facebook में एक profile होती है जहां पे अब autos होता है अपने बारे में होता है school education तो यहाँ पे भी same आप fill कर सकते हैं यह आ गया topic क्या आप जानते हो आपको knowledge किस platform की है किस product की है जो भी आप select करते हो अपनी profile की space पे बनाना चाहती हो तो यहाँ पे जैसे मुझे web designing, web development और YouTube का earning source और इसके according मैंने कुछ इसमें से select कर लिया आपने type किया उपर add automatically वो category हो जाती है यहाँ पे आप देखिए मैंने तीन select की हैं अभी बाद में आप change करके add भी कर सकते हैं आ चुका है, उपर public आ चुकी है space आ चुकी है यह कुछ जैसे हमारे pages होते हैं group और pages देखते हैं ऐसे यह space बनी हुई है यहाँ पे page को यह space कहते हैं तो वहाँ पे आप देख सकते हैं multiple बनी हुई है यहाँ पे अब मैं एक space आपको create करके दिखाऊंगा कि इसमें मैं technology related question के answer कर सकता हूँ या question पूछ सकता हूँ तो उससे जो traffic आएगी कैसे इसमें पैसा जरनेट होगा कैसे हमने बड्रॉल करना है वो सारा मैं आपको step by step बता रहा हूँ तो आपने इस video को अंतक देखना है तो यहाँ पर मैंने छोटी सी एक information दे दिया कि यह channel किसके related है जो यह हमने space create की है तो यहाँ पर यह कह रहा है कि आपको जो google में gmail में हमारे accounts में अपने link होते हैं आगे से आगे क्या आप import करना चाहते हो मैंने अभी skip कर दिया है आप भी skip कर सकते हो आगे skip करके इसे next हमने यहाँ पर invitation link को copy करके आप by gmail google invite कर सकते हो public को तो यह मैंने अभी follow करके process यह आगया हमारा space आप देख सकते हो आप easy आपके लिए रहेगा कैसे इसे समझने के लिए आप facebook को easy ले सकते हो अभी तक आपने facebook पे ज्यादा काम किया है तो profile और page यहाँ पे है profile और space इससे आपको understand जल्दी हो जाएगा तो यहाँ पे आप अपना admin चोड़ सकते हैं या किसी को admin बना भी सकते हैं moderate के लिए जैसे हम facebook page में भी admin बनाते हैं तो यहाँ पे कुछ page की space की detail यहाँ पे आप फिल कर सकते हैं आप देख सकते हूं अभी मैं short में description में आपको बता रहा हूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे logo ने question पूचे हुए है post की हुई है अब यह कैसे करना है वो भी मैं आपको अभी next इसी वीडियो में बता हूंगा तो यहाँ पे हमने सबसे पहले इसमें क्या करना है logo आप अपना कोई बना हुआ है वो लगा सकते हैं या बना सकते हैं तो यहाँ पे मैंने tech talk भी दरमीर इसे पहले copy कर लेता हूँ मैं इसके according ही मैं logo त्यार कर रहा हूँ तो यहाँ पे जो उपर cover paper लगा हुआ है आप देख सकते हैं तो उसे cover photo को आप color के हिसाब से change कर सकते हैं या अलग से अपना creative भी आप बना के इसमें add कर सकते हैं अलग से यह तो by defaults में color थे मैंने color set कर दिया है तांकि समय ज्यादा न लगे और आपको हम इसकी education भी दे सके तो यहाँ पे मैंने एक छोटा सा logo by photoshop create कर रहा हूँ तोड़ा इसे मैंने fast कर दिया है तांकि आपका समय ना लगे ज्यादा तो आप भी ऐसे canma भी बना सकते हो या अपनी photo लगा सकते हो या आप tag का जो भी आप अपना channel space बनाना चाहते हो उसके according वो set कर सकते हो इस space में तो यहाँ से मैंने एक logo छोटा सा simple सा बना लिया है तो हमने उसके बाद क्या करना है इसे मैंने save कर लिया है अपलोड करने के बाद हम इसे done कर देंगे save करने के बाद आप उपर देख सकते हैं right side में आपको चोटा सा मेरा icon अभी back end पे दिखने भी लग गया है तो प्रेस करेंगे यह दिखिए यह बन चुका है तो अभी हम क्या करेंगे next इसमें कैसे हमने question करने है और कैसे हमने post करने है वह अभी मैं आपको बताऊंगा आप इसके according और भी बहुत सारे question जो front end पे आपको दखाया था कि आप कैसे उसे press करके देख सकते हैं यहां पे आप अपने जो भी question वगरा करना चाहते हो पब्ली करना चाहते हो लिम्टर पर्सन को ही दिखाना चाहते हो तो इसमें आप select कर सकते हो तो यहां पे मैंने एक simple सा question बुचा what is RAM and ROM full form इसका क्या है जैसे आपने देखा होगा computer में RAM और ROM होती है तो उसके related जब मैंने यहां पे question किया तो यह suggest भी करवाएगा कि आपका यह question कौन से इसके related है कि आपका IT के related है या कोई अलग से तो नहीं है तो यहां पे हमने confirm कर देना है यह IT के related है अभी यह profile पे जा रहा था अभी page पे कैसे करना है वो मैं सारा आपको बताऊंगा profile पे और page पे अलग-लग से आप कर सकते हैं तो यहां पे हमने क्या करना है यहां पर suggestion भी है और आप सीधा बोल सकते है original question जो आपने पूछा है वो original के लिए आप select कर सकते हो यहां से तोड़ा सा आप hint दे सकते हो कि यह IT के related है कौन से product के related है तो यहां पे मैंने आप नीचे देख सकते है मैं IT के related इसे select कर दूंगा कि hardware के related है क्योंकि RAM उसी में यूज होती है आपको बता hardware का part है तो यह सारी option आप देख सकते हैं आप Hindi में select कर सकते हैं और English में अपने हिसाब से आप select कर सकते हैं तो यहाँ पर select करने के बाद इसे मैं अभी करने के बाद बाकी next time इसे save कर देंगे यहाँ पर done कर दीजिए तो done करने के बाद हमने क्या करना है आगे जो next हमने कैसे पोस्ट करनी है उसके बारे मैं अभी मैं बताऊंगा आपको यह हमारा question था request answer यहाँ पर बहुत सारे इससे पहले भी जो space यूज़ कर रहे है खोरा को यूज़ करने है उन्होंने कितने answer दिये हैं उनकी ranking क्या है कितना success rate है उसके according यह आप आप आ सकते हैं उनको आप request कर सकते हैं कि वो आपके question का answer करें तो वैसे यह basic question था तो basic question के according एक education purpose के आपको मैंने बताया है तो यहाँ पर मैं request कर सकता हूं आप multiple person को request भी कर सकते हैं इसके according या आप अलग से अपना question post कर दे उस पे public automatically बहुत सारी answer करने लग जाती है तो इस इससे क्या रहता है कि जो public आपके question पर आती है interesting question होगा अच्छा होगा unique होगा तो उससे आपके जो space पर traffic आएगी उसके साथ क्या होता है automatically वो traffic आना शुरू हो जाता है तो जब यह ranking में आती है traffic आती है तो आप देख सकते है right side में blue color में दो add लगी हुई है तो इस तरह add आने शुरू हो जाती है जैसे कि आपने देखा होता है ब्लॉग करते हैं Google blogger बनाते हैं और YouTube होता है Facebook होता है उसमें जहाँ पर traffic होगी वहा है पर click होगा और earning generate होगी तो यहां पर हमने आपको question दिखा दिया हमने post कर दिया तो अभी हम क्या करेंगे इसमें और setting क्या करेंगे यहां पर हमने क्या करना अपनी country भी select कर लेनी है कौन सी country से होगा तो यह हमने space करने के बाद select करने के बाद इसमें जो यह options है वो सारी next करके यह finalize 3 की 3 option को done कर दिया है तो इसके बाद हम क्या करेंगे यहां पर आपको यह सारा जो interface है यह space का interface है आप difference अभी समझ चुके होंगे एक space हो चुकी है यहां पर यह front end है home page है इस पर आप सारा wizard करके post देख सकते हूँ तो यहां पर इसमें हम next क्या करेंगे जैसे कि इसमें up boat है आप देख सकते हो जैसे हम like करते हैं share करते हैं comment करते हैं तो इसकी अलग से यह category बनी हुई है तो यहां पर एक question आया हुआ है what is full form of SEO what is SEO full form digital marketing form in digital marketing तो इसे क्या कर सकत हम Google पर हम इस answer को हम डाल सकते हैं तो उसका answer हम वहां से find out करके उसे refine करके भी दे सकते हैं अपने हिसाब से या अगर आपको knowledge आया तो आप उसका अलग से एक अच्छा answer कर सकते हो यहां पर यह example के लिए मैं आपको बता रहा हूँ तो यहां से क्या रहता है आप answer करके भी प पैसा कमा सकते हो आप posting करके भी पैसा कमा सकते हो वहां जितनी आपके space पर ट्रैफिक रहेगी आपकी question पर आपकी posting पर ट्रैफिक रहेगी ट्रैफिक जन्रेट होगा तो automatically वह rank भी करता है कलको इसके related Google पर अगर question टाइप होता है और वह Quora में rank पर है तो उसके according space पर Quora पर भी public visit करती है तो उसके according traffic आती है तो यह हमने process करने के बाद जो next है हमने यहां से answer select कर सकते हैं done कर दिया हमने answer अपना आप देख सकते हैं उसका answer कर दिया है और publish हो चुका है तो यहां से अभी जो posting है इसे आप देख सकते है अब बोट करना means like करना है यह देखिए तो यहां पर आप down means like और dislike की तरह इन्होंने बनाया हुआ है comment कर सकते हैं आप यहां पर कि इसमें से क्या options आप comment पड़ भी सकते हैं और जिसका comment अच्छा लगा उसे भी आप like dislike कर सकते हैं वह आपकी च्वाइस है तो यह सारी options दी हुई है अलग-लग ऐसे post भी बना सकते हैं अब बन कि यहां पर अच्छा लगा comment तो मैंने like कर दिया अब बोट कर दिया है तो यह सारी आप pictures देख सकते हो ऐसे अलग-लग space बनी हुई है अलग-लग topic पर बना हुआ है तो आप इसके recording देख सकते हो मैंने इसमें दो बनाए है एक तो tech talk with dharambir और दूसरा entertainment manch means एक Hindi में बनाया है entertainment manch और tech talk with dharambir English में मिनाया है तो इसमें कह रहता है कि अब इसमें एक unique benefit और भी है कि अगर आप Hindi सेलेक्ट करते हो और एक साइड English तो दो पेज एक टाइम पे दो space खुल जाते है another language में different language में तो यह सारा आपने देख चुके हो यहां पे well icon में जो notifications आपको आती है आपकी क earning है कितना यह सारी information आप देख सकते हो screen पे तो इसके recording कितनी आपकी traffic रही है कितना आपका monthly earning है यहां पे 30 दिन का status आप देख सकते हो इसके तुरूप यह सारा आपका space में आपको notification आती रहेगी तो इसके recording यह आप चेक कर सकते हैं तो उसके अलावा जो next setting है इसकी यह profile आपको दिखा दी है मैंने तो यहां पे हम क्या करेंगे अभी next profile के बाद इसमें language हम select करेंगे अभी Hindi तो यहां पे मैंने Hindi language select कर लिया है आपको मैंने बताया था मैंने second channel भी इसमें बनाया एंटर्टेइन्मेंट मंच तो यहां से एक तरह का अलग से आप new space बना सकते हो Hindi में space आप देख सकते हो उपर right side में top पे आ चुका है मेरा अभी जो tech talk भी धरमीर था English में था वहां पे display था यहां पे display नहीं है means यहां से आप नया create कर सकते हो अगर आप दू चलाना चाहते हो space या एक पे आप focus करोगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा अब पहले ही अपना बिचार कर लीजिए किस पे काम आपने करना है तो यह हमने यहां पे बनाने के बाद इसे differently आप चेक कर सकते हैं यह profile है इसमें हिंदी में profile भी अलग से different हो चुकिया है यहां पर वो space हिंदी में सारी दिखा रहा है अलग अलग से तो आपने कौन सा बनाना है तो आप यहां से knowledge ले भी सकते हो आप देख सकते हो कितने article बने हुए हैं तो आप knowledge share भी कर सकते हो जितनी ज़्यादा traffic होगी उतना इसे change कर दिया है तो हिंदी में आपको दिखा दिया है अभी मैं back English वाले पर आ जाता हूं तो यहां पर फिर आपको मैंने जो space बनाई थी यह दिखा दिया तो यहां पर यह unique है कि एक side आप हिंदी में भी run कर सकते हो यह अलग से home page आ गया इसका और एक side आप English में रन कर रह आया था select किया था health का marketing का और entertainment का था movies का था तो उसके related भी यहां पर आप देख सकते हैं questions आ चुके हैं कि कौन सी movie का कौन सा hero था तो ऐसे आप देख सकते हैं आपका कौन सा interest है उसमें आप अराम से check करके उसे आप select कर सकते हैं तो यहां पर अगर आपको लगता है कि आप भ और पैसा कमा सकते हो यहां पर आप theme का dark mode set कर सकते हो mode change कर सकते हो अपने हिसाब से तो यहां पर आ जाता है इसका status कि कितनी traffic आई है आपका content क्या है तो यहां पर जो मैंने question का answer किया था और एक question मैंने डाला था तो यह दिखिए जो मैंने question डाला था उस पर 41, 40+, means review आ चुके तो उस पे अभी तक किसी ने answer नहीं किया एक मैंने answer किया था वो आपको दिखाया था कैसे answer करना है तो इसमें क्या रहता है कि यह traffic है यह traffic ही जैसे traffic बढ़ती रहेगी आपका जो यह page है वो grow होता रहेगा जब page grow होगा तो इसमें earning का source और ज्यादा बढ़ जाएगा तो अगर आप यूट्यूबर हो आप facebook पे भी काम कर रहे हो या digital blog पे भी काम कर रहे हो google blog पे तो साथ में यह भी आप add कर सकते हो जहाँ पे आप content डाल सकते हो तो यहाँ पे मैंने यह select कर दिया सारी earning eligibility क्या क्या है यह आप check कर सकते हो तो उसके इलाबा यह हम आ जाता है यहाँ पे step कि जैसी यह आपने देखा होगा earning का कितने डॉलर पे 10 डॉलर पे यहाँ पे withdrawal है जो उन्हें दिया हुआ है उसके according यह first payout का आपको दिखा दिया है इतना आप इससे withdrawal कर सकते हो तो उसके बाद इसका banking क्या system है कैसे हम उसे withdrawal करना है वो भी मैं आपको अभी option दिखा रहा हूं तो इसमें option आप कर सकते हैं जब आपका payout हो जाता है ready उसके बाद आप payout कर सकते ह तो नीचे आप dollar का नशान देख सकते हैं जिसके तुरूब आप payout select कर सकते हैं इसके नीचे तो उसके बाद क्या करेंगे इसमें जो option है बाकी जब आपका further payout का time होगा तो आप इसके according अप select करके अपनी detail डालके payout निकाल सकते हैं तो यह बाकी सारी information मैंने आपको जो दी इसे आप ध्यान से आप चेक करके इसे follow कर सकते हैं अगर आप भी इसमें part time earning करना चाहते हो तो यहां से आप सारी information email confirm करके उसके बाद जो step by step information आती है तो वीडियो लंबी ना हो जाए तो इसके काल मैं short में ही बता रहा हूं तो यहां से आप पैसा withdrawal कर सकते हैं अगर आप अपनी life का daily 10 से 20 मिंट या एक घंटा निकाल सकते हो तो यहां से भी आप earning कर सकते हो तो यह सारी information थी कोरा के related कैसे हमना post create करनी है कैसे हमना इसमें question करने है वो सारी options page पे आ जाती है तो आप post के साथ भी कर सकते हो या question के साथ कर सकते हो या अच्छे article बना के इसमें post कर सकत हो जिसके थूँ traffic जन्नेट हो सके तो यह सारी information मैंने आपके साथ शेयर की है तो अगर आपको मारी वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो लाइक करना ना भूलिए वीडियो देखने के लिए आपका देन्यावाद बना को साथ एका जन्यावद कर साथ एक हो भीडियो अच्छी लेज वीडियो लाइक कर दो देखने के लिएखने के लिए दो यहाद कर दोऑस्टागल अच्छी लाइक कर दो भीडियो